नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। आपकी वार्षिक परीक्षा कक्षा 10वीं का हिंदी का जो पेपर है ये आ चुका है। यहाँ पर आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं बताऊंगा पूरा इस पेपर के माध्यम से, और इसमें से आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देखने को मिलेगा। कक्षा 10वीं MP board वार्षिक परीक्षा विषय है आप लोगों का हिंदी, और पूरा पेपर आपके लिए है ये बिल्कुल इम्पोर्टेंट क्वेश्चन वाला। यहाँ पहला प्रश्न है आपका, नेताजी का पाठ गद्य की विधा है कहानी। अगला प्रश्न, सूरदास के गुरु का नाम था, तो सूरदास के गुरु का नाम वल्लभाचार्य था। हमारी एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर लीजिएगा, Mains Education एप्लीकेशन पर आप लोगों के लिए डेली क्लासें लगाई जा रही है, तो वहाँ पर आप लोगों को कोर्स परचेस कर लेना है 49 में, जहाँ विभिन्न प्रकार के बेस्ट नोट्स भी हमने दे रखे हैं। एप्लीकेशन की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। भोलेनाथ का वास्तविक नाम था, तो भोलानाथ का वास्तविक नाम तारकेश्वर नाथ था। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व या धर्म कहलाते हैं, तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्व धर्म अलंकार कहलाते हैं। अलंकार का अर्थ अगर आपसे पूछे तो अलंकार का अर्थ आपको बताना है आभूषण या गहना, ठीक है, आभूषण या गहना, या फिर शोभा बढ़ाने वाला, शोभा बढ़ाने वाला, ये अलंकार का अर्थ होता है। अगला प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद अपनी आत्मकथा को बता रहे हैं, तो जयशंकर प्रसाद अपनी आत्मकथा को कैसी बता रहे हैं, तो मेरी भोली आत्मकथा ऐसा बता रहे हैं। श्री कृष्ण, यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण का नाम आया है, बहुत ही अच्छी बात है। श्री कृष्णाय वासुदेवाय हरिये परमात्मा ने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। श्री कृष्ण ने क्या पढ़ ली थी, तो राजनीति पढ़ ली थी, और क्या लिखा था पंक्तियों में, हरि है राजनीति पढ़ी आए, राजनीति पढ़ आए, ये आप लोगों की पंक्तियां थी। तो हरि कौन है, तो भगवान कृष्ण है, राजनीति उन्होंने पढ़ ली थी, ऐसा गोपियां कह रही थी। इसके बाद में देखिएगा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए वाले बेस्ट रिक्त स्थान आ चुके हैं आपके लिए। पंचवटी में समास है, तो पंचवटी में आप लोगों का द्विगु समास है, इसका समास विग्रह बनता है पांच वटों का समूह, पांच वटों का समूह ये बनेगा आपका। प्रयोगवाद के जनक हैं, तो यहाँ पर आपको प्रयोगवाद के जनक अज्ञेय बताना है। अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, तो ये मैं लिख रहा हूँ, नोट करिएगा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन, वात्स्यायन अज्ञेय, इस प्रकार से अज्ञेय जी का पूरा नाम है। प्रयोगवाद के जनक है, ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद देखें आपका अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, भोलानाथ का तिलक लगाता था, तो भभूत का तिलक लगाता था। बाल गोविंद भगत, ये आप लोगों को याद रखना। कबीर, कबीर के गीत गाया करते थे, और कबीर को क्या मानते थे, तो कबीर को ये साहब मानते थे।
साहब मानते थे। शिव धनुष ने तोड़ा था तो भगवान राम ने शिव धनुष तोड़ा था और विवाह किससे किया था? माता सीता से विवाह किया था। राम भगवान ने शिव धनुष तोड़ दिया था। क्रोधित कौन हुए थे? तो यहाँ पर क्रोधी मुनि कौन है? तो यहाँ पर आप लोगों को परशुराम बताना है। परशुराम परशुराम किस पर क्रोधित हुए थे? लक्ष्मण पर क्रोधित हुए थे। शिव धनुष टूट गया था, लक्ष्मण जी ने उनको और गुस्सा दिला दिया था। क्रिया के प्रकार होते हैं तो क्रिया के दो प्रकार होते हैं। पहला प्रकार आपको याद रखना है सकर्मक क्रिया, सकर्मक और सकर्मक के बाद में अकर्मक। ये क्रिया के मुख्य रूप से दो प्रकार होते हैं। अब प्रश्न नंबर तीन में आपको देखना है सत्य असत्य लिखिए वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। मैं क्यों लिखता हूँ? अज्ञेय की रचना है तो यहाँ पर आप लोगों को इसे सत्य बताना है। फागुन सांस लेता है तो हर घर को सुगंध से भर देता है, तो ये भी आपको सत्य बताना है। संधि पांच प्रकार की होती है, ये आप लोगों को असत्य बताना है, क्योंकि जो संधि है वो तीन प्रकार की होती है। तीन प्रकार में पहली स्वर है, दूसरी आप लोगों को व्यंजन बताना है और तीसरी आपको विसर्ग बताना है। स्वर, व्यंजन, विसर्ग तीनों इस प्रकार से। नाटक में अनेक अंक होते हैं तो यहाँ पर आपको याद रखना है, ये सत्य है कि नाटक में अनेक अंक होते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट आप देखेंगे छंद तीन प्रकार के होते हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को असत्य बताना है क्योंकि छंद तीन प्रकार के नहीं होते हैं, छंद दो प्रकार के होते हैं। एक तो है वर्णिक छंद और दूसरा है मात्रिक छंद। ठीक है, संचारी भाव तैंतीस प्रकार के हैं, तो यहाँ पर आपको बताना है संचारी भाव की संख्या तैंतीस ही है, सत्य है। और संचारी भाव किसके समान होते हैं, तो आपको उत्तर में याद रखना है पानी के बुलबुले के समान, पानी के बुलबुलों के समान के समान होते हैं। और क्या होते हैं? संचारी भाव। अगला प्रश्न देखिएगा, सही जोड़ी बनाइए से। यहाँ पर आपको ये बहुत ही बेस्ट सही जोड़ी दी है, आपको सही जोड़ी बनाना है। माता पिता, यहाँ पर माता पिता दोनों पद प्रधान है, तो यहाँ पर आपका द्वंद्व समास होगा। शिव पूजन सहाय ने लिखा था माता का अंचल, तो यहाँ पर माता का अंचल इससे आप मैच करेंगे। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह, तो आप इसे उत्साह से मैच करेंगे। आंखों का तारा का मतलब होता है बहुत प्यारा। लखनवी अंदाज, तो यहाँ पर यशपाल, आप लोगों को यशपाल से मिलाना है। छायावाद के प्रवर्तक, तो ऑप्शन नंबर आ में दिया है जयशंकर प्रसाद। जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रवर्तक हैं। जयशंकर प्रसाद की प्रमुख रचना में आप लोगों को याद रखना है कामायनी है। कामायनी के बाद में आपको याद रखना है आंसू, आंसू के बाद में आपको याद रखना है लहर, लहर के बाद में आपको याद रखना है झरना। ये किसकी रचनाएं हैं? तो ये जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं, जो कि छायावाद के जनक या प्रवर्तक माने जाते हैं। इसके बाद में आप देखेंगे एक शब्द में उत्तर दीजिए वाले अति इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एकांकी में कितने अंक होते हैं? तो एकांकी में एक अंक होता है। अर्थ के आधार पर वाक्य के कितने भेद होते हैं? तो अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। सुभाष की मूर्ति बनाने वाले मूर्तिकार का नाम क्या था? तो यहाँ पर याद रखना मोतीलाल उन मूर्ति बनाने वाले का नाम था। परशुराम के पिता का नाम क्या था? तो जमदग्नि आपको याद रखना है, जमदग्नि परशुराम जी के पिताजी का नाम था। और इसके बाद में यहाँ देखेंगे आप सभी अणुबम कहाँ पर गिराया गया था? तो अणुबम हिरोशिमा में गिराया गया था। हिरोशिमा आप लोगों को याद रखना है कहाँ है, जापान में है। अणुबम किसने गिराया था? तो अमेरिका ने गिराया था, अमेरिका ने गिराया था। कब गिराया था? तो विश्व युद्ध के समय गिराया था, विश्व युद्ध के समय गिराया था। इसके बाद राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई कैसा वाच्य है? कर्मवाच्य है। राम के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई। छायावाद की दो विशेषताएं, सबसे पहले विशेषता लिखना, स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह, प्रति सूक्ष्म का विद्रोह। इसके बाद में नारी के प्रति नवीन भावना का विकास। तीसरी विशेषता लिखना, प्रकृति चित्रण। इस प्रकार से छायावाद की विशेषता लिखेंगे। बाकी और जो ये क्वेश्चन दिए हैं इनको आप कंप्लीट करेंगे।